सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप सब बढ़िया होंगे। आज की इस वाले वीडियो में attendance sheet क्रिएट करना सीखेंगे ms excel में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले Excel ओपन करेंगे। Excel ओपन करने के लिए स्टार्ट मेन्यू में क्लिक करेंगे और Excel टाइप करके एंटर बटन प्रेस कर देंगे तो Excel ओपन हो जाएगा। यहाँ पे ब्लैंक डॉक्यूमेंट में क्लिक करना है, यहाँ पे लाइन नंबर चार में आ जाना है और यहाँ पे हम लिखेंगे serial number, name of employee या स्टूडेंट जिनके लिए आप बनाना चाहते हैं। यहाँ पे लिखेंगे डेजिग्नेशन और यहाँ पे लिखेंगे डेट, वन टू लिखेंगे। उसके बाद ये जो वन टू है ये दोनों को सिलेक्ट करेंगे और कुछ इस तरह से ड्रैग कर देना है थर्टी वन तक। थर्टी वन तक ड्रैग कर लिए। अब स्टार्टिंग में आ जाएंगे, यहाँ पे डे लिखेंगे तो डे देख लेंगे यहाँ पे कौन सा डे रहेगा एक तारीख को। तो यहाँ पे हम जनवरी का बना रहे हैं तो जनवरी को एक जनवरी को क्या है, संडे है, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे एस यू एन संडे, है ना। अब क्या करेंगे, इसको ड्रैग कर लेंगे थर्टी वन तक, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक जितने भी डेट है सभी आ जाएंगे। उसके बाद फिर से स्टार्टिंग में आ जाना है और यहाँ पे इसका जो डायरेक्शन है इसे यहाँ पे रोटेट टेक्स्ट अप कर देना है। यहाँ से सभी को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये फिट हो जाएगा। इतना को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से मर्ज एंड सेंटर कर लेना है। अब इतना को सिलेक्ट करेंगे और इसको, अ, मिडिल में कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे अब्सेंट एंड प्रेजेंट। अब ये जो दोनों हैं इसे भी मर्ज डाउन कर लेंगे और इसे भी मर्ज एंड सेंटर कर लेंगे। अब इसका जो पोजीशन इसको मिडिल में कर लेंगे। अब इतना को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आ जाना है सेल स्टाइल में और यहाँ से आपको जो भी स्टाइल पसंद है उस स्टाइल को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद इसे बोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे हम लिखेंगे serial number, name of employee, यहाँ पे लिखेंगे डेजिग्नेशन। तो ऐसे ही मैं सभी एम्प्लॉई का डेटा एंटर कर लेता हूँ, उसके बाद फिर आपको दिखाता हूँ। सभी एम्प्लॉई का डेटा एंटर कर लेने के बाद सीरियल नंबर वाले कॉलम को सेंटर अलाइन कर लेना है। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से भी डबल क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा। अब इतना को सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे आकर के ऑल बॉर्डर्स कर देंगे। अब देखो जहाँ पे हमारा एब्सेंट प्रेजेंट रहेगा उतना को सिलेक्ट करना है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग में आना है और हाईलाइट में आकर के टेक्स्ट डेट कंटेंट्स। उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे जैसे कि हम एब्सेंट, एब्सेंट के लिए ए रहेगा तो यहाँ पे ए को हम किससे हाईलाइट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आ जाएंगे कस्टम फॉर्मेट में। उसके बाद यहाँ पे फिल में आएंगे, एब्सेंट के लिए हम रेड फिल को सिलेक्ट करेंगे, फॉन्ट में आएंगे, इसे बोल्ड करेंगे और जो फॉन्ट का कलर रहेगा वो वाइट रहेगा। उसके बाद इसे ओके करेंगे और ओके कर देना है। उसके बाद फिर से कंडीशनल फॉर्मेटिंग, हाईलाइट, उसके बाद टेक्स्ट यहाँ पे हम लिखेंगे पी, पी यानी कि प्रेजेंट। उसके लिए फिर कस्टम फॉर्मेट में आएंगे, यहाँ पे कस्टम फॉर्मेट में क्लिक करेंगे, यहाँ से इसे बोल्ड कर लेना है, फॉन्ट का कलर वाइट रखेंगे और फिल का कलर जो है इसको ग्रीन रख लेंगे। उसके बाद ओके करेंगे और फिर से ओके कर देना है। फिर कंडीशनल फॉर्मेटिंग में आएंगे, हाईलाइट और यहाँ से टेक्स्ट, यहाँ पे हम लिखेंगे एच, एच यानी कि हॉलीडे। उसके बाद कस्टम फॉर्मेट, यहाँ पे आप जो भी कलर आप रखना चाहते हैं, जैसे कि हम, अ, ये ब्लू रख लेते हैं, अ, डार्क ब्लू रख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद फॉन्ट में आ जाएंगे और यहाँ से इसका जो कलर इसको वाइट रखेंगे और इसे बोल्ड करके ओके कर देंगे, फिर ओके कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे जैसे ही हम, अ, जैसे कि हम ए लिखें तो ऑटोमेटिक वहाँ रेड हो जाएगा, यहाँ पे हम पी लिखें तो ऑटोमेटिक वो ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखो क्या करेंगे, यहाँ पे सबको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर यहाँ से इसका जो अलाइनमेंट है इसको सेंटर कर लेना है। अब देखिए जैसे ही हम यहाँ पे एच लिखे तो ऑटोमेटिक वो ब्लू हो जाएगा। यहाँ पे प्रेजेंट के लिए पी है ना, तो जैसे जैसे हम लिखते जाएंगे सब ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल होते जाएगा। सो गाइस अब हम क्या करेंगे, एब्सेंट प्रेजेंट को काउंट करेंगे। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इक्वल काउंट इफ, उसके बाद ब्रैकेट ओपन करेंगे, रेंज को सिलेक्ट करेंगे कहाँ से कहाँ तक हम सेलेक्ट करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा कॉमा लगाएंगे, स्पेस करेंगे और यहाँ पे जो डबल, यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ए लिखेंगे और ब्रैकेट को क्लोज करके एंटर कर देंगे। उसके बाद इसे क्या करना है, ड्रैग कर देंगे, ऐसे इसे ड्रैग कर देंगे तो यहाँ पे जितना एब्सेंट है वो सब काउंट हो जाएगा। सेम यहाँ पे आ जाएंगे, इक्वल काउंट इफ, फिर ब्रैकेट ओपन, रेंज को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कॉमा लगाएंगे छोटा सा और यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखेंगे पी यानी कि प्रेजेंट। तो जितना भी पी रहेगा वो सबको काउंट करेगा। अब ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर देंगे और इसे भी ड्रैग कर देंगे तो ये सारा काउंट हो जाएगा। अब देखिए जैसे ही हम यहाँ पे, अ, जैसे कि यहाँ पे हम पी लिखे तो देखिए यहाँ पे प्रेजेंट काउंट हो गया, ए लिखे तो ए काउंट, अ, एब्सेंट काउंट हो गया, है ना। तो इस तरह से आप लोग बना सकते हैं। अब यहाँ पे आप लोग हेडिंग दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर कर देंगे और यहाँ पे लिख देंगे attendance sheet. ऐसे ही आप अगर दूसरे मंथ के लिए भी बनाना चाहते हो तो यहाँ पे जो सीट है नीचे में, इसमें राइट क्लिक करना है, मूव और कॉपी करेंगे और मूव टू एंड करके क्रिएट और कॉपी कर देंगे तो इसका कॉपी बन जाएगा। यहाँ पे रीनेम कर देंगे, जो भी मंथ के लिए बनाना चाहते हो उस मंथ का नाम लिखेंगे और सीट वन में आके फिर ये जनवरी कहते हैं, यहाँ पे हम लिख देंगे जनवरी। तो ऐसे ही आप सभी मंथ्स के लिए बना सकते हो।